प्यारेव द्यार्थियों, साहत रूपान दी जानपशान दी चलरे लड़ी दे वेच आज जासी जेस साहत रूपते नाल जानपशान करांगे ओ है जीवनी जीवनी शब्द अंग्रेजी दे शब्द बायोग्राफी दा समरूपी है जीवनी दा अर्थ है किसे व्यक्ति दी जीवन कथा किसे व्यक्ति ने जीवनन किमें जुए है उस बारे लिखना कि किसे दे जीवन जिड़ा उसने जुए है उदे नाल साड़ा कीस बांद है साड़ा किसे दे जीवन जुण दे नाल एस बांद है कि असी उस दे जीवन दे जुड़े तजर्बे ने जीवन दे जो अनपव ने जीवन नूँ उसने किस तरीके दे नाल हंडाया है जीवन नूँ ओस व्यक्ति ने किस त्रीके देनाड माने आए ओदा जीवन दे प्रती द्रिष्टी कौन की सी ओस दा जिंदगी दे प्रती द्रिष्टी कौन की हो रहा है दे बारे वेच आपां गल करनी हों दिया ओसनों समझना होंदा है ते जदों आपां अपना जीवन बतीत करना है ता ओदे वेच ओदे जड़े अनपवने ओदे जड़े तजर्बेने ओस व्यक्ति दे जो ओदा जीवन संसार है ओस तों आसी बहुत कोज़ सिखना होंदा है जित्तों तक पञ्जाबी दे वेच जीवनी दा सबंद है ओदी जड़े शुरूआत है ओ साखी प्रंपरा दे नाल होंदी है ते ए साखिया जड़िया ने गुर्मत दे अनसार गुर्णानक देव जी दे नाल सब दों पहला सबंद जड़िया साखियां सी ओ लिखिया गई प्रातन जन्मसाखिया ओ जन्मसाखिया जड़िया ने उना दे वेच श्री गुरु नानक देव जी दे जीवन दा बिरतां थे उना दे जन्मतों लेके उना दे जोती जोसमाउं तक उना दिया उदासिया बारे उना दे रबनू प्रापत करन बारे जानकारी जड़िया इन साखी साहत देवेच है पर असी उस साखी साहत नू जीमनी साहत दे रूप देवेच नहीं रख दे जहां उसनू इस तो अलग रख दे हां अलग समय दे हां उस दे पिशे कोज एक कारने के जीमनी साहत दा जड़ा सच है उस साखी साहत दे सच नालो वक्रा है साखियां जदो लिखियां गईयां गुरु नानक देवजी दे जीवन दे बारे दे विच गुरु नानक देवजी दे समाचार जडेने जीवन ब्योरे दे बारे दे विच ता ओ साखियां उन्ना दे समय दे विच नहीं लिखियांगी एक गाल दा है ते दूसरी गाल गुरु नानिक देव जी एक महान, विदवान, गुरु ते संस्थापक सन एसलाई उन्ना दी जीमनी लिखन देले जड़ा लिखारी है, जड़ा साखी कार है, ओदा नजरिया जड़ा है, होरत रादा है, जीमनी साहत नाड़ों वख रहा है, ओओ एक अधार्षदे रूप देवेच, गुरु नानक सहब नू पेश कर रहा है, ते नाल दी नाल ही, कई गालपनिक तात्त जड़े ने, उन्ना साखियां देवेच जोर दिते गए, जान उन्ना देवेच प्रवेश कर दिते गए, तां के साखियां जड़ियां ओ ज्यादा जड़ियां रौच का बन सकना, ते नाल दी नाल ही एक एवी गाला ही, के ओ साखियां जड़ियां उन्ना नू परातत्त पार ब्रहमंडक जा एस संसार्तों आ लौक कर आंग जड़ा है, ओ देन दी भी कोशिश केती गई, ते अजाई ज जड़ा जीवनी दा सलमाक साथ है, ओ थूड़ा जा लंबे हो गया, तो इस तो पहले कि जीवनी साहत दी गाल करिये, अपां देख देए कि ओधी परवाशा कारण वाले जड़े विद्वान ने, उनना ने जीवनी नुक्य में समझा, ते सब तो पहले से दा न्यू अमेरि जीवन दा इतियास है, किसे व्यक्ती दा जीवन इतियास, उस दे जीवन सबंदी तथा दा इतियास, जहां जीवनी लेख गबल्लों, उस व्यक्ती अथवा चृतर नायक दे विचारण आते, अते समया दी अपने टांग नाल कीती व्याख्या भी हो सकता है, की है, की कह रह व्यक्ति दे जीमन दा इतियास, प्यारे विद्यार्थिए हो यह ते मैं एक गल ता अनुसपस्ट कर देया, के जीमन इतियास नहीं हुंदी, पर इतियास वर्गी हुंदी है, क्यों इतियास हुंदी, वोदे च ताथ भी हुंदेने, अंकड़े भी आ सकदेने, पर जिटा जीमनी कार है, जहा जिसता जीमन लिखेया जा रहे हैं, उस दे अनपव जेड़ेने, उस दा दृस्टी को जिटा है, ओ इतियाश कार जिटा, इतिया आस लेख के जड़ा ओधे नाड़ों वक्रा होंदा है. इन चीजनोंहापनोंना सम्जन्दी लोरा है कि तर रह नें यह होर शैल दी वीच लिखे जनाना होंदा है जदों सब्सक्राइननल में दक्षा शैली ह्याएं जीवन दे जना रंग आक और अलग होंदा होने जिमन दाय आश तर नाली-जिका शाण चरित्रनायक दे विचारा ते समया दी आपने टांगनाल कीती व्यक्या, क्यों हो जी केमें समनीधार्या हो जिंदगी नो, किस टांग दे नालो ने जिंदगी बतीत काम दी कोशिश केती, वो भी एदे वेच समाया होंदा, दूसरी प्रभाशा है, डाक्टर राजेंदर दव शाष्टर दा परिभाश कोश उस पुस्तक दे वेचो ना ने जीमनी बारे लिखे, जीमनी किसे व्यक्ती दा जिस दी सिर्जना पिशे अंग्रेज कवी लांग फैलो दी स्थापना, केडी स्थापना है? आसी मैं स्रेष्ट कितरांडियां पेडां उतते चल के अपने जीमननों उच्चा आते स्रेष्ट बना सक दे हाँ, प्रेरनादारोल अदा कर सक दे हाँ, या है, असी किसे तो प्रेरत होना है, तो प्रेरत किसे नो प्रेरत करने वाला व्यक्ति, तो दो शब्द ने, एक है व्यक्तितव, एक है शक्सियत, तो व्यक्तितव की होंदा है, कि व्यक्ति आपने आप विच जो है, उसनों असी की कहने है, व्यक्तितव, तो शक्षियत की है, एक व्यक्तितव जड़ा है वो दूसरे लोकानों किन्ने विशाल, पदर तक परभावत कर सकता है, वो दी शक्सियत है, किन्ने लोके कि सक्षियत परभावत होंदेने, उसनों सक्षियत नाम देता जाता है, व्यक्तितव अपने आप देविच, कही लोकान व्यक्तितव बहुत अ सामने नहीं होती है. So, एंड हैं बारा फ़र्ट थोड़ा जा पहे जहानता है. त matar एक 17 सक्षियत परिभावित होना हünde है, जह हें प्रहर ना लें तो जेड़ी सक्षियत हुना है, प्रहर ना लेंना, ओस दी ही जीवनी ज्ड़ी है वो लोकान दे बेच विचर साग दिया, मान प्राव्च कर साग दिया, परवान हो साग दिया यसी तरह ही डाक्टर जांसन डड़ेया वो जीमनी बारे केंदेने जीमनी लेक कदा उदेश चरितर नायक जां व्यक्ति दे जीवन दिया उना कटनामा जां कार गुजारियां दा रोचिक वर्नन करना होंदा है जो उस व्यक्ति जा नाएक दी वड़ी तों वड़ी प्राप्ति जा महानता तों लहेके निकियाँ तों निकियाँ कारबारी गल्लानाल जुणियां हो दियाँ हन। जीमनी वेच च्रितर नायक दा समुचा जीमन बरताता सकता है, जा उस दे जीमन दे एक पाख बारे भी ए लिखी जा सकता है। जा पूरा नहीं ओना ते एक जीमन दा एक पाग जा एक पाट जड़ा है वो उस जीमनी दे वेच आ सकता है। इस दिन उसारी डाक्टर रतन सिंग जगी ने जीमनी दी प्रवाश्या दिन दे लिखे है। के जीमनी सहत दा ओ रूप है जिस विच किसे श्रेष्ट श्रितर वाले व्यक्ति दे जीमन दा बिरतांत इतने कलातमक सोज नाल दिता गया होवे के ओ व्यक्ति दी सक्षियत पुनर सिर्जत रूप विच पेश हो जाई। एहे एक परकार नाल जीवे होए जीमन दी पुनर सिर्जना है। बहुत ही खुबसूरती इस गाल्दे विच है के जो जीमननों जीवा है उसनों शब्दा रहें पुनर सिर्जत करना है। जिमें जुया है वोसनों अजनभी करत करना है वक्रा बढ़ांके पेश करना है जो जुया उप जुयत है ही पर उसनी जो पेशका किती जा रही है वो एक नमें सिरेतों जीवन दीडा है वो जुया जा रहे है। ते उदे बेच किते ना किते जीवनी कार है पर मिनगे के जीवनी नू जीडा लिखन वाला हैगा, उस व्यक्ति दे, उस लेखक दे कुछ अनपव, जा उदी शबदावली, जा उस ती शैली, जा उस ती कलपना, किते ना किते, जा उस दा जेडा दृष्टी कोन है, उस जीवनी जीडा जिस व्यक्ति बारे जिस नायक बारे जीवनी लिखी जा रही है, उस नू परिभावत करता है, ते उसे करके यह उस दी जड़ी पुनर सर्जना हों दी है, सो ए सारियां पर भाश्यामा जड़ियाने, ए सानू एक जीवनी दी रूप रेखा दे रूप स्रेश्ट जीडा लोक परवानगी हासल कर चुका होगी, जिस नू लोका ने मन लिया होगी, पहचान लिया होगी, केड़े लोक ने जिना नू पहचान आ जाया, एक ता साधे गुरु सहबान बारे जीवनी आने, उस तु पहला जीड़े साधे नायक ने, लोक नायक उना परे जीवनियाने, साधे जिड़े एजादी दे सिरकड व्यक्ति ने, सिरकड आगू ने, शहादत प्राप्त करन वाले सूर्भीर ने उनना दिया जीवनियाने, क्योंके साधे पंजाबी देवेच्च, जाब पंजाब दी जिड़ी अडियालोजी है, जा विचारत आ रहा उदे पिचे है। जननि जनें ता पगत जान, क्या दाता, क्या शूर् नहीं ता जननन भांज रहे, काहे गवावय नोर ? कि है, साधे जडे लोक नायकेने औह दाते ने, सूर मेने, दन्नी ने, सो उनना दिया जीवनियां ही, जड़ियाने औब बच्चयानू जानू जान ल यह नहीं के जेड़ा व्यक्तिता जीवन बिलकुल होई न सदार्न पतर ते गुजर रहा है ओदी कोई जीवनी जेडी प्रभाविती नहीं कर सागदी किसे लोक्समूनू जा वदियार्थियानू जा पाठक नू जेडी जीवनी पाठक नू प्रभावत करन दे आ समरात है ओ लिखन धी ज़ुरूरत भी नहीं हो दे कि लिखी जान धिया तो उधया कोई लाव जेड़ा है और लोका का नू पाठा का नू प्रापत नहीं हुँदाि अचि कोई शाक कि हर जड़ा व्यक्ती है उदे अनपव जड़ेने औल अग हो सागदेने तो न तो कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ ना कुछ सिख्या जरूर जाएगा पर एक जो मन्निया जानदा है कि जीमनी एक खास सक्षियत दे बारे एक स्रेष्ट सक्षियत दे जो लोक, समूव जा समाज जा इलाकाई पदर दे उते कोई परवान की जड़िया परापत होबे उजड़ी जीमनिया लिखी जानी चाहिए। इदेखिदें के होजै तुत्र नावल पड़ेअ नाटक पड़ेअ कहानी पड़ी उधे ताथको जीमनिया पड़ेँ, और जानले उते बिखावस्थू होना चाहिए उधे उधे गठानक वना चाहिए। और वचा पाशायाद लिख शैली है उधे पात्र ने उधे वारताला ते जदो गाले जीवनी दी आउंदी है, ता ए नावल, नाटक जा कहानी, एदे नाळों वक्रा है, एक निरोल वार्तक रूप है, कैदा रूप है? वार्तक दा रूप, जेस दे वेच लिखन दा टांग, ओदा अनपव, अलाग ओदे जड़े तात्य ने, ओ अलाग ने, पहल पहली गाल, जीवन दा साच, जेड़ा असे पेश करना है, जेड़ा नायक है, जिस नायक दी जीमनी पेच गाल कर रहे हैं, ओधा जीमन उच्छा सुचा होना चाहिए, गाल, आसे पगध संग दी कर गिए, पगध संग दा जीवन है जेड़ा, वो बिलकुल ही एक नमया दर आश्यामाला जीमन है, उस ने एक मकामनों हांसल किता अपनी जिंदगी देवेच, उस ने लोकसमोनों जागुरुक किता आपनी विचाहारता आरा देना, ते यह नहीं कि ओधे कोल एक द्रिष्टी कोंसी एक विचाहरता आरा सी ते उस विचाहरता आरानों जीवले हैं, उस उस विचाहरता आरानों अपने उपर हंडाया, हंडाया के उन्हें सानु ए दस्या कि एदे आ नुकसान, एदे आ फैदे ने, ओधे कहनी ते ओधे करनी ही जड़ी है गिया, दोना दे वेच अंतर ने है, पाकिसाएंग दे बारे वेच लिखिया गई है जड़ियां जीवनि दियाने, एक नमा समाज सिर्जन दी गल कर दिया, कि होजा समाज जड़ा के जाती रहत समाज है, जो अगाम वदू है, जड़ा समाज नमे जड़े मरहले सार करना चाऊँदा है, जड़े वेच पोखन आंगे डेडिया नहीं होनी जाही दी, जड़े वेच समानता दा केड़े कलपना ने किती, उनना ने वो समाज नू सिर्जन लई अपना योगदान पाया कोशिश किती, जड़े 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 जीवनी नू असी पढ़ देया, ता वो दी जीवनी दे वेच्चे सानू को जड़े नमा, सिख नू जड़े परपत होना है, किस तरह केड़े केड़े मुल ने, वो केड़ियां समाज दियां, कीमता ने, वो केड़े वचार तेरह है, जशनू अपना के, जशनू अपने जीवन देवेच्च, अरला के, अपने जीवन नू चंगा सोजमाई, ते सचारू, लोक कलियानकारी बना सकने, कि की चीज़ां चाहिए जशनू ने, के वो जीड़ा साच है, जनो, जेकर वो दा जीवन दे बारे देवेच्च गाल किती जा रही है, ता बदूकां बिजयनाला पागर से, जनो बदूकां बिजयनाली कहानी, कटना, वो पेश हों दे जीवनी देवेच्च, ता एक नमी जीड़ी विचारत आ रहा है के कोई कालपनिक गल्ना जडь़ियाएं के जीवनी देवेच्च पाउनी हो देवेच्च गाल hose रहे हो, जो एक व्यक्ति दे जीवन देवेच्च हुया है, ज्यां उसने हंड ह आया है, वो जीवनी देवेच्च धाह दिती जाते हो, फिर सानूका मैं पताया है के उख़ा जीमनई को होगा हैं, ते एधम आर्थी है कि जेड़ा जीमनी कार है, जेड़ा जीमनी नूँ लिखन बाला है, वह सक्ष व्यक्ति दे नेडेरिया होना चाहिद है, जा ओदे जीमन दाउसनू अच्छा अनपम होना चाहिद है, जा उसने जीमन बारे चंगी तरह पढ़िया, यह नहीं कि जड़ा मर्जिश सक्ष जड़ा हैगा वो जीमनी लिख लेगा, जीमनी लिखन वास्ते एक सक्ष दी सुमुच्ची जिंदगी दा जीमनी कार जड़ा है उसनू पता होना चाहिदा है, कदों कदों किमे कट्नामा वप्रियां उना कट्नामा दे पिछे, पिशोकर किस तरां दी अडियोलोजी जड़िया, विचारत आड़ा जड़ी है वो कामकार इसी ओस दा पता होना बहुत जरूरी है, सो पेरेविद्धिया र॥ियो सच्च, जिंदगी दा सच्च, नंगा चिटा चाच्च, सच्च, वो जीमनी लिख पेश होना है, तो जीमनी लिख ज अगली जड़ी है वो जीजिए शिक्सियत, हाँ आप तुसी देख रहे हूं, असी बाबा बंदा सिंग बहादर दे उते लिखियोई जीमनी दी तस्वीर लई है, सहव जादे अजी सिंग ते जुजार सिंग दी जीमनी दी तस्वीर लई है, महा कवी पाई संतोक सिंग दी जीमनी है, ओदे सबांद देवेचे तस्वीर लई है, ओ सक्ष ने, जिनना ने समाज जा सभ्याचार देवेचे नमिया पैडा स्थापत कीते हैं, नमिय लीत हो रही है, नमिया पगडंधियां बनाई हैं, उनना दियां गल्ला ही ऐसी करते हैं, साहिव सिर्य गुरु गोब जीमनी साहिदी, ता हो पाई वीर सिंग गुर्णानक चमतकार, कलगीतर चमतकार ते अस्ट गुरु चमतकार, तेन वडियां वडियां पुस्त का, गुरु सहभान डेडेया, उना दियां जीमन बारेसानू मिल दिया ने, ते शायद इस शुरुवात जडिया नमिय जीमनी प्रमप्रदी ओ यो देनमल जुडी हुई ये तरही जदो असी सक्षियता देवेच्छ गु़देत सिंग कमा skilledमरूदी नाम ले सकते हैं, पाई कांड सिंग नबा दा नाम ले सकते हैं, पाई वीर सिंग दा नाम ले सकते हैं, महत्मा गंदी दा नाम ले सकते हैं, नेरु दा नाम ले सकते हैं, जाँ ओ सक्षियतां जिनना ने समाज दे पसार वास्ते, उदे विकास वास्ते कुछ करन दी कोशिश क उनना दे नाम लए जा सकते हैं. ते ओधी जड़ी सक्षियत है, पहले परभाशा देवेची की सी? के नायक जड़ा है, ओ स्रेष्ट, सर्फुच कीमता जड़ियां स्रेष्ट होना चाहिदा है, जड़े देएं चारे कन्यां पूरियां होन, ओधी होते कोई तबाना हो भी, ओ उस व्यक्ति दी सक्षियत जड़ियां समाज दे सामने पेश कीती जानी बन दी है, जमें उदम सिंग है साथे कोड़े, करतार सिंग स्रबा है, ये सारियां ओ सक्षियता ने जिनना नेम संगरा, अजादी ता जड़ा संगराम है, ओधे वेच्च आपनी पूमिका जड़िय है, ओधा कीती है, ये सहतकार जड़े ने उननना दियां जीवनियां असीन दिला lagi सब्क दे हाँ, मापुर्खां दे वेच, बाबा बुड़ा जी, बाबा गुर्दित्ता जी इननने जड़ियां जीवनियां ने, ओ लहियां जा जाते हैं क्योंकि so thisNow Saksker जड़ियता ने जिन जेडियां लोकां दे मननू, लोकां दे विचारानू, लोकां दे बाधिकतानू परबावत कर दियां हन जा कर नहीं है। सो प्यारे विद्यारतियों, जेड़ा भी जिस लोक नायक दी जीवनी लिखी जानी है, ओधी सक्षियत देडिया, एक उच पाई दी होनी चाहिए दी है, ओ स्रेष्ट होनी चाहिए दी है, ते नहे कलंक शाब्द है साडे को ले, के ओधे होते कोई अजहे इल्जाम नहीं होन सभ्याचार नो जिड़या पिशल पहरी तोर्न जहां उसनो नुकसान पचाउन वाले होन, असी ओ सक्षियता लेणिया ने जो समाज नो सभ्याचार नो अगे तोर दियाने, जहां विकास ता रस्ता वखाऊं दियाने, जहां नमिया जिडिया पहड़ा ने उनना देचलन द की गल करते हैं, समाज नो एक सेध देन दियाने, उनना वो समय जिवनिया जडियाने, वो सक्षियता ने जीवनिया ही लिखिया जानिया, चाहे दिया हन, आते पेरे विद्यारतियों जो दो आसी पांड़ नमीया है जिवनियानों, तांसी ए चीदा त्या रखिये के वोदे वेच की है, भूमरेंग तकनीक हो सक दिया, पर पहला नावल दाएंड देके, बाद वेच पिछ जड़िया नावल नू शुरू कार ले जावे, जह में नानक सिंग दे नावला, चिट्टा लहू, जह होरना दे वेच आमे हैगा, पर जीवनी दी जड़ी तकनीक है, उ से जीवनी लिखी जा रही है, वो केडिया होर सक्षिया तांतों परबाःत होया, जिया में कामा गता मरू हूए, वो अराम दे नावल जपां देविच पांसे वेच कम कारदा सी, वो केडिया, समझ से आमाने जहां केडे वो कारण रह, जिनना कार्णा कार्ना चारके, वो पार्ति जा पंजाबी लोकानों जड़ा कैनेडा पचावना चाव, पचावन वालत वर्पया, इसे तरह ही करता हर से इंग सराबादी गाला है कि वो किनना हलातां देवेचे, किनना सिस्टमां देवेचे वो देश दी अजादी दा परवाना बढ़िया, यह एकता हो हो रहा है कि जिन्दगी जुई किमें गई है, कि इस टांगनाल जुए आ गया, क्योंकि इन लोक नायका ने आपने जिन्दगी आपने लाई नहीं जुई, ओ लोक नायक से गे, जिनना ने बाबा फ्रीज जीदा शलोक कि मैं जानेया दुख मुझ को, दुख सुपाया जग उच्चे चड़के देखिया, कारकार एहा अग, तो जिन्ना ने ओ सक्षियता ने, जिन्ना ने कारदे वेच लगणवाली जड़ी आग सी, कारकार वेच लगणवाली आगनू पहचानेया, ते ओस आगनू ठारन लई जतनकरन दी कोशिश कीती, ते बहुत हादिता को सफल ह उनना दे सक्षियत जड़ी है, उनते एक तर्तीब देवेच, एक किमे किमे कटनामा जड़ी है, जिन्दगी देवेच, वापरतियां गई है, कटना देनाल कटना जोड़के, अगली कटना, फिर कटना, एक कटनामा दी एक लड़ी जड़ी है, उन पेश किती जान दी है, ज कि पहला आसी जेत देती, बाद देवेच उदे कार्म दे दिये, नहीं, प्यारे विद्यार्थियों, जेडी जीवनी है, जीवनी देवेच, कटनावाने, तिथाने, तरीकाने, एक करम देवेच, काल करम देवेच ही चलना होंदा है, वस्तों बाहर जाके जीवनी जेडिया, ओ काम ओदा जेड़ा केरा है, ओ बिगड़ जानदा है, ओ जेहां नहीं वापरदा, अगली गाले, योग दा चितरन, योग चितरन की है, के जीवनी जदों लिखी जा रही है, ओ स वेले दा समा के हो जासी, ओ सक्षियत ने के हो जह समेदे वेच, जेड़ा जीवननों जुय ते ओस जीवन, जे हो जाया उसने जीवन जुया है, ओस ने ओस समेदे के में परभावत की था, यह साथ गुर्णानक प्रगटेया, मिटी तोंद जाग चानन होया, ओस वेले दा विख्यान है, कि जदों ही ओदा असर की होया, गुर्णानक दे जनमदा, के अज्ञान दा अ कंदेरा मिट गया, ते नालदी नाली चानन जड़ा है, ज्ञान दा, ओस दप परसार होन लागया, यह जीवनी दा जुग चितरन है, ओर राजे शी मुकदम कुते, जाय जरायन, बैठे सुते, कि है कि ओस जड़ी राजयां परती, जड़ी पामना है, ओस समेदे राजयां जो शुरूप है, ओस अजे शब्दा देविच, ते जड़ो जीमनी गुर्णान का देव जीदी जीमनी जड़ो लिखी जान दी है, ता ओस वेले दे आहलात, जड़ो बाबर ने किमे हमला किता, ओस साइध पर देविच जड़ा हमला होया, गुरु साहब उस दे नाल किमे पर बाबत होया, इस गल्ला भी नाल दी नाल लिखिया जान दियाने, जा मलक पागो कौन सी, पाई ललो कौन सी, उनना दे विच की फर्क सी, ए गल्ला जड़ियाने, ओस देनियां बन दियाने, ओस वेले दा चितरन कारना होंदा, ओस वेला जमें साड़ा पगज सेंग दा अजादी दी लडाई दा समा है, ओस जूझे, सौन सेंग पकना है, ओस जूझे, गुर्देज सेंग कामा गाटा मारू, ओस जूझे, किन लही? अपनी अजादी वास्ते, अपने चंगे अधिकारां वास्ते, उनना ने लडाई कीती, कोल कीता, दूरा कोल, एकता समाज, जा सुसाइटी सी जड़ी, ओस उनना चेतन कारनवासते को ओल सी, ते दूसरा उनना को ओल सी जड़ा, ओँ अंग्रेज जड़ी हकूमत है, ओदे खिलाफ, दोरा को ओड, उनना सक्षियत आने, जड़ा है कुलिया, ते नतिजाद अपने सारें दे सामने है, जदो दिखो, मैं एक उदारन देना की के जड़ा क्रिक्ट दा मैच है, ओदे वेचे मैन अफ दा मैच देड़ा चुनेया जानता है, किद्रो चुनेया जानता है, जड़ी जित्ती होई टेंग्मे, ओद्रों, हारी होई टीम आला नहीं जीनती, ते जीवनी दे वेच भी ओग्षियत पेश कि जिनना ने कोज अचीव कीता है, जिनना ने कोज परापत कीता है, हाँ हो सक दिया, गलीलियो दी जीवनी हो सक दिया, सुक्रात दी जीवनी हो सक दिया, पलेटो दी जीवनी हो सक दिया, मेरी क्यूरी दी जीवनी हो सक दिया, क्यों नहीं हो सक दिया, क्योंकि उनना ने कोश मैं बार-बार एक चीज चीज दे ओते जडा थिहान के इंदर रुद का रहे हैं, कि ओ साक्ष जिननाने समाज नो, सब्याचार नो, नमें 10 हिदे जडिया ओ पर्दान कीदे, ओ सक्षिता जडियाने उन्ना दिया जीवनिया ही यसी पढ़निया, लिखनिया, सोड़निया हूं इससे तरह पाशा ते शेली सिघाल है कि कीवें लिखी जाना है, जडी जीमनी है, एक कता है कोई प्लिटिकल राजनीत की नेता हे गा, वह नेता दी जदो घीमनी लिखी जाऊगी, तो ती जीमनी में चाहां राजनीत की शबदावली आईगी, आईगी. किसे विद्वान दी जिमनी लिखी जाएगी ता ओदे विच्छ अंग्रेजी दे शावद जड़ा है, तो कुदर्ती आजानगी. इसे तरह ही जदो कविशर दी कोई जिमनी लिखी जाएगी, तो उस देया कविशरी दीया सत्रान है, उस दे जीवन नो पेश करन दास्ते सदा कारणल ही आ जानगी है। जदो किसे सूर्बीर जोदे जिड़ा जिसने अजाद्धी दे लई कोल किता है, उस सक्ष दी जीमनी लिखांगे, ता शबदावली जड़ी है, कुदरती तौरते उस पारेशब्द जिड़े है गया, उस जीमनी दा हिस्सा बन जाती है। पेरे विद्यार्थी हुंदा किया है कि जिस तरीके नाल किसे ने जीमनों गुजा रहा है, जहां जिस खेतर दे वेचे जीमन गुजा रहा है। जह में सायत दे खेतर वाले जड़े बंदे ने उनन दी जदो अपास जीमनी लिख रहे है, ता शबदावली होरत रहा है। सूर बीरा दी शबदावली होरत रहा है। यसे तरह ही राजनीत्ती वेता दी होरत रहा है। जड़े आर्थिक विद्वान ने, अर्थचारेदे विद्वान ने उनना दी होरत रहा है। जड़ी जीमनी है, वो दी जड़ी पाशा है, वो हुंदीता सुधारन लोक जा सुधारन जड़ा पाठक है, वो दे पद्दर दी है। यह नहीं, कि आसी शबदावडी वर्त दी है, जड़े के आम जड़ा व्यक्ति है, आम जड़ा सक्ष है, आम जड़ा पाठक है, उननों समझीना है। एक बड़ी गाल है कि जीवनी जड़ी है, ओधी पाशा, पाठकां दे लोक, समूज जड़ा है, उनना दे लेवल दी, उनना दे पद्दर दी होनी चाहिए है, दूसरी गाल है, शैली देवेचे, कि जीवनी देवेचे एक राच्कता होनी चाहिए है, ताके जदो बंदा अनू रखे न, इमें होवे, ओधे वेचे राच्कता है, कि एकवरा जदो बंदा पान लगा, पाठक पान लागया, ओ लगा तार पड़दा तो रहा जा रहे है, तो तो सिख दा में है, तो जेड़े अकेमे वाली है, ओधे वेचे वेचे बंदा जड़ा है, ओ सिख नहीं स लोकानू एक व्यक्ति दे सक्षियत रहें, जिंदगी दा पाठ पड़ाउना, जिंदगी दी समझ पैदा करने, लोकानू जीवन दसना, लोकानू चेतन करना, लोक समूनू उनना व्यक्तियां दियां, जीवन दियां कटनामा दासके, उननानू प्रेरत करना, उननानू जी ब eleven, अजे बनाऊना वना, उनना देा जीवन भीछा खूशे परना एजीवनी जड़िया, ज़ी उदेश Blaze के आसे सारे तजर्बी आपना करियें अशी जिनना सादियां द्रशाव सक्षियता ने जड़े तजर्वे कीते ने उन्हासे सिंखिए के उन्हों अपने जीमन दे विच आतम साथ करिए ति उस टांगदेनार जड़े जिदे चंगियां गलाने उद उनसार अपना जीमन देडाए वह बुतीवकर्न दे कोशिश करिए सब तों बड़ा उदेश ही है कि जीवन तों प्रेरत हो के नमे जीवन दा साथा पहला टांग सी नीरत सी उसनों होर खूब सूरत बनाऊना तो जीवन जिनने वदिया सक्षियत दी होएगी उनने यसी ज्यादा प्रभावत हों आगे आते लोक्समों जड़ा उस तों उनना ही वदिया जड़ा प्रेरना लेके जिन्दगी नूँ बहुत खूबसूरत बना सकता है प्यारे वदियार तो जुरूरी है के आसी आपने जिन्दगी देवेच वाक वाक जड़िया जीमनिया ने उननों पड़िए ते उनना तों सिख्या प्राप्त करन्दी कोशिश करिये ते अब जी आपँ जड़ा जीमनी दे बारे जे गल कीती है ओदेवेच आपँ पर संग देवेचे साड़े तक पहुंचा है, ति अस इतियास्तों उस जीमन दे अनपवातों शिखना है, शिख के अपने जीमन देवेचे उसनों लागू करना है, ति इस तरी के नाल असी की कर सक दिया, कि अपनी जीमन नूं होर खूबसूर्त, होर प्यारा, होर अनांद मे बना सक दिया, सो जदो में ये दा तो आड़े कोड़े पर्चे देवेचे ए प्रशन होंदा है, ता एसनों एसी सीक्वेंस देवेचे तुसी लिख सक दियो, सो मेरे मताब के तुसी त्यान किता होएगा तन बाद.